क्या हाल चाल है मेरे प्यारे छात्रों? ठीक ठाक है? ठंडी तो बहुत ज़्यादा है, पढ़ाई का प्रेशर बहुत ज़्यादा है, एग्ज़ाम में समय बहुत कम है। इस सिचुएशन से आप जूझ रहे हैं, लेकिन ऐसे सिचुएशन में मेरे जैसे अध्यापक भी आप लोगों के बीच में time to time daily video content upload कर रहे हैं। कुछ फ्री की है, कुछ पेड की है, कुछ एडवर्टाइजमेंट के ज़रिए आप तक पहुंचाई जा रही हैं। तो कहने का मतलब ये है, हर व्यक्ति आज के समय में अपना काम कर रहा है, तो एक छात्र क्यों अपना काम नहीं करेगा? आप मेरी वीडियो देखें चाहे किसी और की देखें, जिसका भी देखें, पूरा देखें, नोट करें, अपने से भी उसको सॉल्व करें। कहने का मतलब खुद को चेक नहीं करोगे, अपने आप को आजमाओगे नहीं कि तुम लगा पाते हो सवाल कि नहीं लगा पाते हो, कर पाते हो कि नहीं सॉल्व कर पाते हो। अगर ये नहीं चेक किया तो फिर तुम लाख रुपए का कोर्स खरीद लो, बहुत बड़े बड़े टीचर्स का वीडियो देख लो, कुछ नहीं होने वाला। क्योंकि असली असली परीक्षा कब है? जिस दिन आपकी बोर्ड परीक्षा है, मैथ का जिस दिन पेपर है। तो मैथ को फिल्मों की तरह, गाना की तरह, बजाना की तरह, नाच की तरह, शॉर्ट वीडियो की तरह ना देखिए, क्लासरूम की तरह देखिए। पेन कॉपी लेकर कोने में बैठ के, शांत वातावरण में बैठ के देखिए। मेरा अच्छा लगे तो मेरा, नहीं तो जिसका अच्छा लगे उसका देखिए, बट पूरा देखिए, पूरा दोहराइए। ये बार बार मैं कहता हूँ, आगे भी कहता रहूँगा। और आप लोग अपनी गलती अगर समझ रहे हैं तो उसको सुधार लीजिए। समय है अभी आपके पास, कुल मिला जुला के मुझे लगता है आपके पास अभी चालीस दिन का वक्त है, ठीक है। तो आज का सवाल यही है, डरिएगा मत, मैं हूं तो समझा दूंगा। हाँ, उससे पहले कहना चाहूँगा, जो बच्चा गणित में कमज़ोर है, चाहता कि कम से कम सौ नंबर में से पैंसठ सत्तर नंबर आसानी से मिल जाए, वो मुझे इस नंबर पे कॉल करे, ठीक है। मेरी टीम से बात करें, दो सौ रुपये में आपको हम सोलह घंटे की वीडियो देंगे, ठीक है। सोलह घंटे की एक वीडियो नहीं है, छोटी छोटी वीडियो है, सबको मिला के सोलह घंटे लगेगा। डेली अगर दो घंटा दोगे ना तो आठ दिन में सोलह घंटा पूरा, फिर अगले आठ दिन में फिर से पूरा, अगले आठ दिन में फिर से पूरा। तुम इतना दोहरा देना, इतना दोहरा देना कि सौ में से सत्तर प्लस तो जाएगा ही जाएगा। अब आते हैं इस सवाल पे, ठीक है। चलिए, वेक्टर ए बराबर इतना दिया है, वेक्टर बी बराबर इतना दिया है, तो vector A cross vector B, इसको पढ़ने का तरीका, कोई लड़का कहेगा वेक्टर ए गुणे वेक्टर बी, ऐसे नहीं पढ़ते हैं। इसको पढ़ेंगे vector A cross vector B. ये जो गुणे का चिन्ह है ना, ये क्रॉस पढ़ा जाएगा। और ये क्या है? एन कैप पढ़ेंगे। एन के ऊपर कैप लगा, कैप मतलब टोपी, ठंडी से बढ़ने के लिए, बचने के लिए टोपी लगाते हैं, धूप से बचने के लिए भी टोपी लगाते हैं। तो एन के ऊपर टोपी लगा है ना, तो उसको पढ़ेंगे एन कैप, मतलब क्या? इकाई सदिश, लंबवत इकाई सदिश है वो। इसको क्या पढ़ेंगे? लंबवत इकाई सदिश एन कैप। यही सब ज्ञात करना है। तो मैं सिखा रहा हूँ, सीखो ध्यान से। दो चीजें करना, पहला क्या? Vector A cross vector B, दूसरा क्या? एन कैप निकालना है। तो ध्यान से देखना, अब एकदम शुरुआत करने जा रहा हूँ। आप लोग एनर्जेटिक हो कि नहीं? पढ़ने के लिए अगर तैयार हो तो कमेंट सेक्शन में लिखना I am energetic. अगर एनर्जेटिक स्पेलिंग नहीं आता है तो भी लिख देना मैं तैयार हूँ। बस देखो, पहले इसे देख कर यहाँ लिख दीजिए vector A cross vector B. देखो तुमने क्या किया, इसे देखा है और यहाँ लिखा है, it means नकल किया। यहाँ से देख के यहाँ लिखा तो नकल हुआ एक तरीके से। फिर वही काम करना, नकल करना। देखो बराबर चिन्ह है, दो को डंडा ऐसे खींचेंगे, ठीक है। डंडा में आई जे के यहाँ भी है, आई जे के यहाँ भी है, है ना। तो फिर लिखो आई जे के लिख दिया, इनके ऊपर टोपी लगा दो, ऐसे लग गया। अभी तो देख के लिख रहे हो यार, आई जे के किसको नहीं आता लिखने, ए बी सी डी आता है ना, तो वही तो है ये। अब देखो आई के बगल में कौन है, तीन है, यहाँ लिखो। जे के बगल में कौन है, माइनस दो है, यहाँ लिखो। के के बगल में अगर कोई नहीं है तो वन लिखेंगे, क्या लिखेंगे, वन। देखो मैंने यहाँ से देख देख करके यहाँ यहाँ लिखा, देख के लिखना है। अब की बार यहाँ वाला देख के तीनों यहाँ लिख दीजिए। आई के बगल वाला दो, जे के बगल वाला तीन, के के बगल वाला पाँच। बताओ चेला, मैं कोई ऐसा काम कर रहा हूँ जो आप नहीं कर सकते हो? मैं कोई ऐसा ब्रिलियंट और टैलेंटेड स्टूडेंट के लायक पढ़ा रहा हूँ जो आप नहीं समझ सकते हो? सब लोग समझ रहे हैं, कमेंट में बताना समझ रहे हो नहीं समझ रहे हो। देखो अब क्या होगा इसके आगे, वो बहुत आसान है। वो बराबर आई, सबसे पहले लिखेंगे आई, कोष्टक बना देंगे, ठीक है। आई वाली लाइन को इधर से इधर से छोड़ देंगे। आई वाली लाइन ये पहली है और ये पहली छोड़ दीजिए, तो बचेगा दो पाँच दस, दो पाँच दस, माइनस चिन्ह के नाते माइनस दस, और यहाँ माइनस लगाना नियम है। फिर तीन का एक में तीन कम तीन, फिर अब के बाद इसके बाद इस पे जाओगे तो माइनस लिखना पड़ेगा जे, क्यों माइनस लिखना पड़ेगा? इसका चिन्ह दूसरे का चिन्ह माइनस होता है, पहला प्लस दूसरा माइनस फिर तीसरा प्लस, प्लस माइनस प्लस, ऐसा चिन्ह है, प्लस माइनस प्लस, तो माइनस जे हो गया। कोष्टक में जे वाली लाइन छोड़ दीजिए, तीन पच्चे पंद्रह लिखिए, तीन पच्चे पंद्रह और दो एकम दो, प्लस माइनस प्लस, प्लस चिन्ह आ गया, प्लस के लिखिए, प्लस के कैप ब्रैकेट में के वाली लाइन छोड़ दीजिए, <coughs> के वाली लाइन छोड़ेंगे, तीन तरीका नौ हुआ और माइनस चिन्ह लगेगा ही, रूल है ये, और दो दूनी चार माइनस चार, और यहाँ माइनस पहले से है तो हो जाएगा प्लस चार, बस बस काम खत्म। माइनस दस माइनस तीन माइनस तेरह आई कैप, और पंद्रह में से दो जाएगा तेरह, और माइनस में तेरह जे कैप, नौ चार तेरह के कैप, ठीक है। Vector A cross vector B आ चुका है, vector A cross vector B क्या हुआ, आ चुका, ये काम हो गया। अब ये काम करना है, ये तो ध्यान से देखना। असल लगता है मुझे इस वीडियो में लाइट की कमी है तो थोड़ा मैं लाइट मेंटेन करता हूँ। यस हो गया। <clears throat> चलिए आगे देखते हैं। हम्म, इसका वैल्यू निकालना तो पहले इसको मिटा देता हूँ। फोन नंबर नोट कर लो, अगर नहीं ले पाए हो तो स्क्रीनशॉट ले लो। Vector N cap, sorry N cap, लंबवत सदिश एन कैप का मान क्या होगा, इतना बटे इतने का ही मापांक, इतना बटे इतने का ही मापांक, मतलब क्या, vector A cross vector B बटे में vector A cross vector B का मापांक। मापांक निकालने के लिए क्या करते हैं, ये दो गो डंडा लगा देते हैं किनारे किनारे, दो गो खड़ा खड़ा डंडा, तो हो जाता है मापांक, ठीक है। <clears throat> अब इसका वैल्यू यहाँ से देख लो, ये वाला ये वाला पूरा पूरा यहाँ लिख दीजिए।
कितना है? माइनस तेरह आई माइनस तेरह जे प्लस तेरह के कैप है ना यही चीज़। यहाँ देखो माइनस तेरह माइनस तेरह प्लस तेरह। अच्छा, मापांक निकालने के लिए क्या करते हैं? मापांक निकालने के लिए करड़ी में डाल देंगे, करड़ी में डाल देंगे किसको? इसी का गुणांक को, माइनस तेरह का स्क्वायर ऐसे, फिर इसको भी माइनस तेरह का स्क्वायर, फिर ये प्लस तेरह का स्क्वायर, ठीक है, बस काम खत्म। इन सब में क्या करेंगे आप, माइनस तेरह कामा तेरह कामा ले लो तो क्या बचेगा, minus I minus J plus K. तेरह का स्क्वायर एक सौ उनहत्तर, एक सौ उनहत्तर, एक सौ उनहत्तर, तीन बार एक सौ उनहत्तर जोड़िए, तीन बार एक सौ उनहत्तर जोड़ेंगे तो हो जाएगा तीन गुणे एक सौ उनहत्तर। नहीं समझे क्या? एक बार, दो बार, तीन बार, कितनी बार? तीन बार, तो लिखेंगे तीन एक सौ उनहत्तर। ये क्या है? एक सौ उनहत्तर है, एक सौ उनहत्तर, एक सौ उनहत्तर, तो एक सौ उनहत्तर, एक सौ उनहत्तर कितनी बार? तीन बार, तो मैंने लिखा तीन बार एक सौ उनहत्तर। ये भी तरीका है। अब ये एक सौ उनहत्तर बाहर आएगा तो तेरह को काट देगा, एक सौ उनहत्तर बाहर आएगा करड़ी से तो तेरह बनेगा, ऊपर वाला तेरह कट जाएगा। तो लंबवत इकाई सदिश एन कैप बराबर बचा क्या, minus I minus J plus K बटे करड़ी में तीन। बस आपको शायद करड़ी में तीन पूरा पूरा नहीं दिख रहा है, तो मैं कोशिश करता हूँ दिख जाए। दिख गया? हम्म। तो मेरे प्यारे बच्चों, जिनको समझ में आ गया है एक बार कमेंट में लिखेंगे कि गुरुजी मेरे को तो आ गया। बाकी जिसको नहीं आया है ना वो कमेंट करे कि किस पॉइंट पर किस लाइन में नहीं आया। अगली वीडियो जब कभी मैं लाऊंगा इस टॉपिक पर तो आपकी बात का ध्यान रखूंगा, समझे? चलो अगला सवाल करते हैं। एक बात, एक बात मैं बताऊं बच्चों, सदिश वाले चैप्टर से कोई सवाल आए चाहे ना आए, लेकिन ये सवाल जो मेरे पीछे आप देख रहे हैं ना, ये सवाल तो आता ही रहता है।
तो आप बाकी सवालों पर अपना ध्यान केंद्रित कर पाए हो चाहे न कर पाए हो, परंतु इस सवाल पर अपना ध्यान केंद्रित जरूर कीजिएगा। और आसान भी है, परीक्षा में आने वाला भी है और आपको इसका पूरा पूरा मार्क मिलने वाला भी है। तो लेट मत करना, कॉपी कलम पे नोट कर लेना, हाईलाइट कर लेना, इसको बार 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 याद करना, स्मरण करना। चलो शुरू करते हैं। सदिशों इतना और इतना के बीच का कोण ज्ञात कीजिए। तो बीच का कोण ज्ञात करने का सूत्र आपको मालूम होना चाहिए। तो बीच का कोण ज्ञात करने का सूत्र क्या होता है? कॉस थीटा बराबर vector A dot vector B बटे माड में वेक्टर ए फिर माड में वेक्टर बी, ये सूत्र होता है। तो इस सूत्र की जरूरत है, क्या ज़रूरत है कि ये दोनों पता होना चाहिए, ये भी पता होना चाहिए, ये भी पता होना चाहिए। यानी इस सूत्र में तीन स्टेप की ज़रूरत है। तो हम इन तीनों को, ऊपर वाले को, इन दोनों नीचे वालों को यहाँ साइड में निकाल लेते हैं और निकाल लेंगे, उसके बाद यहाँ पे रख देंगे, हमारा आंसर आ जाएगा। समझे? तीन काम करना है, साइड में मैं करता हूँ, जब हो जाएगा तो इस वाले में हम रख देंगे, बस काम खत्म हो जाएगा। चलिए, तो वेक्टर ए वेक्टर बी कहाँ है? पहला वाले को वेक्टर ए मान लो, माना वेक्टर ए बराबर यही वाला देख के लिख दो, two i cap plus j cap plus two k cap. Vector B बराबर ए वाला देख के लिख दो, three i cap minus two j cap plus three k cap. ठीक है, अब क्या होगा, अब vector A dot vector B निकालेंगे। Vector A dot vector B निकालने का तरीका बहुत आसान है। एक कोष्टक में वेक्टर ए का वैल्यू ये वाला तीनों लिख दो, two i plus j plus two k, और बी की जगह पर बी वाला लिख दो, three i minus two j plus three k. आपको अगर दिख नहीं रहा है तो मैं थोड़ा सा स्क्रीन, हाँ अब दिख रहा होगा, दिख रहा है ना? चले आओ। इसका इसमें गुणा करने का इतना आसान नियम है कि दुनिया में इससे ज़्यादा आसान कुछ है ही नहीं। कैसे बता रहा हूँ। आई वाले का सिर्फ आई वाले से गुणा होगा और किसी से कोई मतलब नहीं।
आई के बगल में तीन है, आई के बगल में दो है, तो आई को छोड़ दीजिए, सिर्फ आई के बगल वाले का आई के बगल वाले से गुणा करना बस। आई के बगल में क्या दो, यहाँ तीन, तो दो तीन का गुणा कितना आएगा, छः आएगा। अब इसी तरह से जे वाला जे वाले से गुणा करेगा, यानी जे वाले के बगल में जो भी है उसका जे के बगल वाले से गुणा। तो यहाँ पे जे के बगल में कुछ नहीं दिखाई दे रहा है, कुछ भी नहीं। जहाँ मैंने उंगली रखा है ना, यहाँ पर वन मान लीजिए, क्या वन वन वन, तो वन गुणे टू माइनस टू, तो एक गुणे माइनस दो क्या होगा, माइनस दो होगा। के के बगल में दो है, के के बगल में तीन है, तीन दूना छः हो जाएगा, तो छः छः बारह, बारह में से दो घटेगा दस। Vector A dot vector B आ गया। अच्छा, अब ये माड और ये वाला माड अलग अलग से निकाल लो। तो माड में वेक्टर ए बराबर क्या होगा, करड़ी में वेक्टर ए का गुणांक कितना है, दो है, स्क्वायर लगाओ। इसका गुणांक कुछ भी नहीं है तो एक मान लो, स्क्वायर लगाओ। इसका दो है, स्क्वायर लगाओ। दो दूना चार, एक पाँच, दो दूना चार, पाँच चार नौ, नौ बाहर आएगा, तीन बन जाएगा। ऐसे माड में वेक्टर बी का निकालिए, तीन का स्क्वायर करो, ये माइनस टू का स्क्वायर करो, तीन का स्क्वायर करो, तीन का स्क्वायर नौ, तीन का स्क्वायर नौ, नौ नौ अठारह, अठारह चार बाईस, करड़ी में कितना बाईस। ठीक है भाई, अब यहाँ आ जाइए, कॉस थीटा बराबर इन दोनों का मान कहाँ है, देखिए इन दोनों का मान ये दस है, इसका मान देखिए कहाँ पर है, तीन है, इसका मान देखिए कहाँ पर है, करड़ी में बाईस है। बस काम हो गया। निकालना है बीच का कोण, तो बीच का कोण थीटा बराबर क्या होगा, थीटा बराबर कास इनवर्स दस बटे तीन कड़ी में बाईस। बस ये हो गया आपका आंसर। इनके बीच का कोण थीटा बराबर तीन, दस बटे तीन कड़ी बाईस। बस बस बस। और मैं देख लेता हूँ मेरा आंसर आया कि नहीं। Two I plus J plus three K, Three i minus two j plus three k, three i minus two j plus k. कोई बात नहीं, एकदम सही है, जिस हिसाब से मैंने लगाया है सही है, एकदम हंड्रेड परसेंट सही है, ठीक है। अगर ये कट के एक बटे दो आ जाता तो काश कितने का मान एक बटे दो, साठ का मान तो थीटा बराबर साठ डिग्री। अगर एक बटे कड़ी में दो आता तो काट पैंतालीस आ जाता, समझ गए ना। तीस के लिए कड़ी में तीन बटे दो, लेकिन जब ऐसा वैल्यू पॉसिबल वाला नहीं आएगा कि त्रिकोणमिति में उसका कोई मान ना हो, तो ऐसे इन्वर्स बना के लिख देंगे, काम खत्म, ठीक है ना। तो आज का ये 20 मिनट का सेशन किसको किसको पसंद आया कमेंट सेक्शन में लिख देना, मैं रिप्लाई ज़रूर करूँगा। चलिए मिलेंगे अगली वीडियो में, देखते रहिएगा M solution for the best math solution, ठीक है। चलिए बेटा, और मैं उम्मीद करूंगा कि आप लोग कमेंट में लिखेंगे। और एक फरवरी से जो बच्चा अभी तक वीडियो मेरा देख रहा है, एक फरवरी से video calling Google Meet app पर आमने सामने बात करते हुए मैं पढ़ाऊंगा, लाइव रहेगा, लाइव। अगर उसमें आना है तो एक फरवरी से एक नया बैच शुरू कर रहा हूँ, फ़ोन उसी पे करना है, सीट बुक कराना है। आज से लेके तीस जनवरी तक उसको हम बताते रहेंगे, बताते रहेंगे, बताते रहेंगे। एक फरवरी से वो बैच चलेगा। जो एक जनवरी से चलने वाला था वो चल रहा है, लोग आ गए, लोग पढ़ रहे हैं, लोग एंजॉय कर रहे हैं। अब जो बचे खुचे हैं वो एक जनवरी, एक फरवरी से आएंगे। उनतीस फरवरी को एग्जाम है, एक फरवरी से शुरू करो, उनतीस तक जाओ मेरे साथ, फ़ायदा लो, ठीक है। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।